हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम आपको knowledge and curriculum के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस कराने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, शब्द एजुकेटम संबंधित है। तो शब्द एजुकेटम जो है वो लैटिन भाषा से संबंधित है। किससे संबंधित है? लैटिन भाषा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो ज्ञान की प्यास रखते हैं वे सब दार्शनिक हैं, यह कथन किसने कहा? क्वेश्चन क्या है हमारा कि जो ज्ञान की प्यास रखते हैं वे सब दार्शनिक हैं, यह कथन किसका है? तो यह कथन है सुकरात का। सुकरात ने कहा है कि जो ज्ञान की प्यास रखते हैं वे सब दार्शनिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान मीमांसा द्वारा शिक्षण विधि दी है। पहला है प्रवचन विधि, दूसरा है संवाद विधि, तीसरा है प्रश्नोत्तर विधि, चौथा है ये सभी। तो ज्ञान मीमांसा द्वारा शिक्षण विधि कौन-कौन सी दी गई है? प्रवचन विधि भी दी गई है, संवाद विधि भी दी गई है और प्रश्नोत्तर विधि भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्शवाद में प्रधानता है। तो आदर्शवाद में किसकी प्रधानता है? तो ज्ञान मीमांसा की। ठीक है, ज्ञान मीमांसा को प्रधानता है। आदर्शवाद में ज्ञान मीमांसा की प्रधानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोजनवाद दर्शन को मानते हैं। तो किसको मानते हैं? ज्ञान मीमांसा को मानते हैं। प्रयोजनवाद दर्शन को मानते हैं। तो कौन से दर्शन को? ज्ञान मीमांसा को मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Curriculum का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो Curriculum का शाब्दिक अर्थ है दौड़ना, टू रन। Curriculum का शाब्दिक अर्थ है दौड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान शब्द संस्कृत की किस धातु से बना है? तो ज्ञान शब्द संस्कृत की ज्ञा धातु से बना है। किससे बना है? ज्ञा धातु से बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम विकास का संबंध है। तो पाठ्यक्रम विकास का संबंध है प्रबंधन से, पाठ्यक्रम प्रबंधन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Knowledge का अर्थ है किसी विशेष तथ्य या स्थिति को जानना, यह कथन किसका है? तो यह कहा गया है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार कहा गया है कि Knowledge का अर्थ है किसी विशेष तथ्य या स्थिति को जानना। ठीक है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान आधारित होता है। तो ज्ञान जो होता है वो सच्चाई पर आधारित होता है, विचार पर आधारित होता है और सबूत पर आधारित होता है। ज्ञान क्या है? जिसको जानना। ज्ञान मतलब क्या होता है? जानना। यह किस पर आधारित होता है? सच्चाई पर, विचार पर और सबूत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम विकास के लिए आवश्यकता होती है।
तो पाठ्यक्रम विकास के लिए नवीन पाठ्यपुस्तकों की आवश्यकता होती है। अगर पाठ्यक्रम का विकास करना हो तो क्या आवश्यकता होती है? नवीन। नवीन मतलब क्या होता है? नई पाठ्यपुस्तक की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानवतावादी शिक्षा किस पर केंद्रित है? तो जो मानवतावादी शिक्षा है वो विद्यालय पर केंद्रित है। मानवतावादी शिक्षा विद्यालय पर केंद्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यथार्थवाद किसको मानते हैं? तो यथार्थवाद ज्ञान मीमांसा दर्शन को मानते हैं। यथार्थवाद किसको मानते हैं? ज्ञान मीमांसा दर्शन को मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान की प्रकृति किस बिंदु से स्पष्ट होती है? तो ज्ञान की प्रकृति बौद्धिक, आध्यात्मिक और अनुभवात्मक से स्पष्ट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान को मुख्य रूप से किस आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं? तो ज्ञान को मुख्य रूप से, तो पहला पॉइंट है उपलब्धता के आधार पर, सेकंड पॉइंट है ज्ञान की प्रकृति के आधार पर, तीसरा पॉइंट है ए और बी दोनों के आधार पर, चौथा पॉइंट है इनमें से कोई नहीं। तो पहला क्या है, ज्ञान को मुख्य रूप से किस आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं? ज्ञान को मुख्य रूप से उपलब्धता और ज्ञान की प्रकृति के आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। किसके किसके आधार पर? उपलब्धता और ज्ञान की प्रकृति के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोजनवादी शिक्षा प्रक्रिया होती है। तो वह कैसी प्रक्रिया होती है प्रयोजनवादी शिक्षा? प्रयोजनवादी शिक्षा प्रक्रिया कैसी प्रक्रिया होती है? अनुभव केंद्रित। जो प्रयोजनवादी शिक्षा होती है, शिक्षा प्रक्रिया है, वह कैसी है? अनुभव केंद्रित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा की मूल समस्या क्या है? तो शिक्षा की मूल समस्या पाठ्यक्रम की है। किसकी समस्या है? पाठ्यक्रम की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम मूल्यांकन का कौन सा मॉडल उद्देश्य केंद्रित है? पाठ्यक्रम मूल्यांकन का कौन सा मॉडल उद्देश्य केंद्रित है? तो टॉयलर। कौन सा? टायलर। पाठ्यक्रम जो है वो मूल्यांकन का टायलर मॉडल उद्देश्य केंद्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न प्रश्नों के किस प्रारूप का अंग है? दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है वो प्रश्नों के किस प्रारूप का अंग है? तो निबंध, निबंधात्मक प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न प्रश्नों के निबंधात्मक प्रश्न का अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण अधिगम है। तो शिक्षण अधिगम कैसी प्रक्रिया है? एक जटिल प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है शिक्षण अधिगम? एक जटिल प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज का दर्पण है। समाज का दर्पण क्या है? स्कूल। जो समाज का दर्पण है वो क्या है? स्कूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोजनवाद सत्य किसे मानता है? प्रयोजनवाद जो है वो अनुभव को सत्य मानता है, क्योंकि जो प्रयोजनवाद शिक्षा प्रक्रिया है वह किस पर आधारित है? अनुभव केंद्रित पर आधारित है। तो प्रयोजनवाद किसे सत्य मानता है? अनुभव को, एक्सपीरियंस को सत्य मानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान के व्यवहार में विनियोग की शैक्षिक तकनीकी है, किसने कहा?
ज्ञान के व्यवहार में विनियोग की शैक्षिक तकनीकी है। यह कथन किसका है? यह कथन है ई एम बूटर का कथन है। ई एम बूटर ने कहा है ज्ञान के व्यवहार में विनियोग ही शैक्षिक तकनीकी है। यह कथन किसका है? ई एम बूटर का कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार की पाठ्य पुस्तक का विस्तार क्षेत्र सीमित होता है? तो ऐसी कौन सी प्रकार की पाठ्य पुस्तक है जिनका जो विस्तार क्षेत्र होता है वो एक सीमित एरिया में होता है? तो क्या है, पाठ्यक्रम पर आधारित जो पुस्तकें होती हैं उनका जो क्षेत्र होता है वो कैसा होता है? सीमित होता है, क्योंकि वह सीमित समय में खत्म भी हो जाता है। इसलिए इसको कहा गया है कि जो पाठ्यक्रम पर आधारित पुस्तकें होती है उनका जो क्षेत्र होता है वो सीमित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम में किसे महत्व नहीं दिया जाता है? तो पहला है उद्देश्य को, दूसरा है प्रक्रिया को, तीसरा है व्यवहार को और चौथा है परिस्थिति को। तो पाठ्यक्रम में इसमें पूछा गया है पाठ्यक्रम में किसे महत्व नहीं दिया जाता है? तो देखिए, उद्देश्य को महत्व दिया जाता है, प्रक्रिया को महत्व दिया जाता है, परिस्थिति को महत्व दिया जाता है, लेकिन पाठ्यक्रम में व्यवहार को महत्व नहीं दिया जाता है। किसे महत्व नहीं दिया जाता है? व्यवहार को महत्व नहीं देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन में ज्ञान के व्यवस्थित प्रयोग करने को की विधि को क्या कहते हैं? जीवन में ज्ञान का व्यवस्थित प्रयोग करने की जो विधि होती है वो क्या कहलाती है? उसे कहते हैं तकनीकी। तकनीकी किसे कहते हैं? जीवन में ज्ञान के व्यवस्थित प्रयोग करने की जो विधि होती है उसे क्या कहते हैं? तकनीकी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का सिद्धांत किस विचारधारा की उपज है? तो जो बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का सिद्धांत है किस विचारधारा की उपज है? तो आपका आंसर है प्रयोजनवादी विचारधारा। प्रयोजनवादी विचारधारा में कहा गया है कि जो पाठ्यक्रम होगा वो बाल केंद्रित होगा, मतलब बालकों को ध्यान में रखकर जो शिक्षा दी जाती है उसे क्या कहते हैं? बाल केंद्रित पाठ्यक्रम। बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का जो सिद्धांत है वो प्रयोजनवादी विचारधारा की उपज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम विकास का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अभिकरण कौन है? तो पाठ्यक्रम विकास का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अभिकरण अध्यापक है। कौन है? अध्यापक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो छात्र केंद्रित पाठ्यक्रम का विकास है उसमें किस विद्वान का योगदान है? तो जॉन डीवी का योगदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषय केंद्रित पाठ्यक्रम का अन्य नाम क्या है? तो जो विषय केंद्रित पाठ्यक्रम है उसका अन्य नाम है पुस्तक केंद्रित पाठ्यक्रम। विषय केंद्रित पाठ्यक्रम का अन्य नाम है पुस्तक केंद्रित पाठ्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने पाठ्यक्रम संरचना को वृत्ताकार माना है? तो ऐसा कौन सा विद्वान है जिसने पाठ्यक्रम को, सिलेबस की जो संरचना है उसको वृत्ताकार माना है? तो जो व्हीलर, एक व्हीलर नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या किया, जो पाठ्यक्रम संरचना है उसको वृत्ताकार माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालयी व्यवस्था का मूला, मूलाधार क्या है? तो जो विद्यालयी व्यवस्था का मूलाधार है वो पाठ्यचर्या है। क्या है? पाठ्यचर्या।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यचर्या का अर्थ है। तो पाठ्यचर्या का अर्थ है पाठ्यक्रम एवं पाठ्य सहगामी क्रियाएं। पाठ्यचर्या मतलब क्या हुआ? पाठ्यचर्या का मतलब हुआ पाठ्यक्रम प्लस साथ में जो पाठ्य सहगामी क्रियाएं होती हैं, जैसे खेल कूद हो गया, प्रार्थना करना हो गया, खेल कूद, कुछ एक्टिविटीज बेस्ड जो कार्यक्रम होते हैं उन्हें पाठ्य सहगामी क्रिया के अंतर्गत रखा जाता है। जैसे कोई किसी चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहा है तो ये पाठ्य सहगामी क्रियाएं हो जाती हैं। और पाठ्यक्रम तो आपको पता ही है, तो पाठ्यचर्या का अर्थ होता है पाठ्यक्रम प्लस पाठ्य सहगामी क्रियाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कवरी लर्निंग की अवधारणा किसके द्वारा दी गई? तो डिस्कवरी लर्निंग की अवधारणा जेरोम ब्रूनर के द्वारा दी गई। किसके द्वारा दी गई? जेरोम ब्रूनर के द्वारा। क्वेश्चन क्या है आपका? डिस्कवरी लर्निंग की अवधारणा किसके द्वारा दी गई? तो किसके द्वारा? जेरोम जेरोम ब्रूनर के द्वारा दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रियों के अवलोकन के माध्यम से किस प्रकार का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है? तो इंद्रियों, इंद्रियां क्या होती हैं? आंख हो गया, नाक हो गया, कान हो गया, जीवा हो गई, ये सब हमारी इंद्रियां हो गई। तो इंद्रियों के अवलोकन के माध्यम से किस प्रकार का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है? अनुभवजन्य ज्ञान। इंद्रियों के अवलोकन के माध्यम से किस प्रकार का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है? अनुभवजन्य ज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्य के कितने सिद्धांत हैं? तो सत्य के तीन सिद्धांत हैं। कितने सिद्धांत हैं? तीन सिद्धांत हैं। वैज्ञानिक ज्ञान किस माध्यम से प्राप्त किया जाता है? तो वैज्ञानिक ज्ञान जो है वो अवलोकन और प्रयोग द्वारा प्राप्त किया जाता है। वैज्ञानिक ज्ञान किस माध्यम से प्राप्त किया जाता है? अवलोकन और प्रयोग द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुभवजन्य या पोस्टरी ज्ञान क्या है? तो ज्ञान जो अनुभव के माध्यम से प्राप्त होते हैं उन्हें अनुभवजन्य या पोस्टरी ज्ञान कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिकताओं का ज्ञान क्या है? पहला है वह ज्ञान जो अनुभव से स्वतंत्र रूप से प्राप्त होता है। प्राथमिकताओं का ज्ञान क्या है? पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट दोनों ही है, ठीक है। वह ज्ञान जो अनुभव से स्वतंत्र रूप से प्राप्त होता है, अनुभव से स्वतंत्र रूप से प्राप्त होता है, वह ज्ञान प्राथमिकताओं का ज्ञान है। दूसरा क्या है? ज्ञान गैर अनुभवजन्य है। ज्ञान कैसा है? गैर अनुभवजन्य है। पहला क्या पॉइंट था? वह ज्ञान जो अनुभव से स्वतंत्र रूप से प्राप्त होता है। दूसरा पॉइंट है ज्ञान जो अनुभव ज्ञान गैर अनुभवजन्य है। इस तरह से हमने नॉलेज एंड क्यूरिकुलम के क्वेश्चंस किए। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे क्वेश्चंस करेंगे। Agra University की बीएड की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए WhatsApp नंबर में मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।